आप सभी लोगों का वेलकम करते एक नई वीडियो में। तो फ्रेंड्स, आज आपको कुछ फ्लावरिंग की राज की बात बताएँगे। उससे पहले आप मेरे प्लांट को देख लीजिए, इस पे कितनी हैवी फ्लावरिंग हो रही है, आप देख सकते हैं। पंद्रह दिन पहले मैंने इस पर कुछ एक्सपेरिमेंट किया था, उसके बाद जो मुझे रिजल्ट मिला है तो मैं क्यों ना आपके संग शेयर किया जाए। जैसे कि आप हमारे फैमिली के मेंबर हैं, हमारे चैनल से जुड़ते हैं, तो आपके संग ये वीडियो मैं शेयर कर रहा हूँ। आप भी अगर अपने फ्लावरिंग प्लांट से बहुत अच्छे से फ्लावरिंग लेना चाहते हैं तो आप इस ट्रिक को आजमा सकते हैं। देख सकते हैं, पंद्रह दिन पहले हमारे प्लांट में बिल्कुल भी कलियाँ नहीं थी, इसकी ग्रोथ भी नहीं हो रही थी। उसके बाद मैंने इसमें Banana peels Fertilizer डाला है। हाँ फ्रेंड, जो Banana हम खा लेते हैं उसके बाद जो उसके छिकल छिलके बचते हैं उसको फेंके ना, उसको आप किसी बकट में या फिर किसी बोतल में उसको रख लें, उसमें पानी डाल दें और उसको छोड़ दें, और जितना वो पुराना हो जाएगा और उतना ही वो बढ़िया बनता है। और उसको आप क्या करें, आप उसमें से 200-300 ग्राम पानी लेके और, और दूसरे सादे पानी में आप मिला के, जैसे हम रोज़ पौधों को पानी देते हैं मिट्टी सूखने के बाद, तो वैसे ही आप इसको पानी दें। तो पंद्रह दिन बाद आप जिस भी प्लांट पे ये चीज़ करते हैं उस पे बहुत अच्छे से फ्लावरिंग आएगी। तो ऐसा Banana पील्स में क्या होता है, इसमें पोटेशियम बहुत होता है। तो फ्रेंड, जो पोटेशियम होता है वो फूलों के लिए बहुत सही है और उसमें एक मैग्नीशियम पाया जाता है। मार्केट से हम मैग्नीशियम खरीद के लाते जो केमिकल में मिलता है, पर फ्रेंड्स केमिकल का रिजल्ट जो हो, होता है वो प्लांट पे तो हमारे देखने को मिल जाता है, पर उससे हमारी जो मिट्टी होती है, जो सॉइल होती है, वो भी ख़राब होने लगती है धीरे धीरे करके। तो आप जितना कम हो सके केमिकल के तरफ जाइए, आप ऑर्गेनिक की तरफ ज़्यादा जाइए। और अगर आप किसी ऐसे गमले में या ऐसी जगह पे प्लांट लगा रखें जहां आप अपने सब्जी वाले भी प्लांट लगाते हैं, तो उस मिट्टी में आप केमिकल Fertilizer ना डालें। तो मैं देखिए जहाँ जहाँ मैंने ये जो सीजन वाले प्लांट लगाए थे, जो सर्दियों में विंटर में जो फ्लावरिंग प्लांट आते हैं, तो मैं उस मिट्टी में केमिकल नहीं यूज करना चाहता हूँ, तो मैंने Banana पील्स यूज किया। अब जैसे सीजन इसका ऑफ हो जाएगा तो फिर मैं इसमें सब्जी वाले प्लांट लगाऊंगा, तो इसलिए मैं इस मिट्टी में केमिकल नहीं डालना चाहता। तो आप भी ऐसे ही करें। अगर आप जानना चाहते Banana पील्स Fertilizer कैसे अच्छे तरीके से बनाएं, तो ऊपर आई बटन पे आपको लिंक मिल रहा होगा, आप उस पर क्लिक करके देख सकते हैं। या जैसे ये वीडियो लास्ट में ख़त्म होती है तो इस वीडियो के लास्ट में आपको उस वीडियो का लिंक दिखेगा, तो आप क्लिक करके और देख सकते हैं कि कैसे हम Fertilizer अपने घर पे Banana पील्स का बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप भी अगर अपने घर पे फ्लावरिंग प्लांट आपने लगा रखे हैं, चाहे फिर वो गुलाब हो या गुड़हल हो या चमेली का हो, चंपा, कोई भी फ्लावरिंग प्लांट हो आपके, और आप चाहते हैं उस पर फ्लावरिंग क्यों नहीं आ रही, तो आप इस जो राज की बताया हूँ उसको एक बार ट्राई करें। जल्दी आपसे मिलते एक नई जानकारी लेके, तब तक के लिए।
अपनी बागवानी का ख्याल रखिए और हमारी नई वीडियो हर शनिवार के लिए इंतज़ार करें। फिर मिलते हैं जल्दी आपके लिए एक नई नर्सरी की वीडियो लेके, एक नई जानकारी लेके। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का दिल से धन्यवाद।